नमस्कार दोस्तों, जय मां चामुंडा, जय मां भद्रकाली। तो तुला राशि वालों परिवार की सबसे बड़ी पनौती दूर होने वाली है। आने वाले अगले 24 घंटे में जिस खुशखबरी का तुम्हें सालों से इंतजार था, वह खुशखबरी प्राप्त होने वाली है। तो चलिए मित्रों, वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरुजी के छोटे से अनमोल विचार से। तो मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि यदि परिंदों का हौसला तिनका तिनका जोड़ाकर उनका घोंसला बनाता है, तो क्यों ना परिंदों की तरह हम इंसान भी तिनके रूपी अपने अच्छे अच्छे कर्मों को जोड़ ढाकर अपने लिए मोक्ष का मजबूत घोंसला बनाने का प्रयास करें। अर्थात मित्रों के कहने का तात्पर्य यह है कि गुरुजी हमें बता रहे हैं कि हमेशा अच्छे कर्म करें, क्योंकि अच्छे कर्म का घोंसला ही हमें मोक्ष की प्राप्ति करा सकता है। इसलिए मित्र, जीवन में हमेशा कर्मों का विशेष ध्यान रखिएगा, क्योंकि जो आप दोगे वही लौट कर आएगा। तो मित्रों, गुरु जी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। गुरु जी का यह ज्ञान अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। तो चलिए मित्रों, बात करते हैं आपके अगले 24 घंटे यानी कि 11 मार्च के महत्वपूर्ण राशिफल की। तो आपको मित्रों अधिक मेहनत लेकर काम को पूरा करने की आवश्यकता है, क्योंकि जो कार्य आपके रुके हुए थे वह केवल आपकी मदद के द्वारा ही पूरे होंगे। लेकिन मन में थोड़ी बेचैनी रहने के कारण काम से संबंधित एकाग्रता भंग हो सकती है, तो ऐसे में अपना पूरा फोकस अपने काम पर बनाए रखें। और करीबी व्यक्ति की चिंता आपको सताएगी, तो काम से संबंधित बातों में आलस बिल्कुल ना दिखाएं, वरना अभी आपने काम शुरू किया ही नहीं है और अभी से ही आलस आपके ऊपर हावी होगा, तो मित्रों आप आगे कुछ भी नहीं कर पाएंगे। वहीं काम की जगह आपके द्वारा दिए गए सुझाव लोगों के लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं, क्योंकि जो सुझाव आपने दिए हैं या आपको मिले हैं वह सुझाव कोई मामूली नहीं है। मित्रों, ध्यान रखिएगा कि शुरुआत से ही पार्टनर और आप में मतभेद होंगे, लेकिन अंत तक एक दूसरे के बारे में हुई गलतफहमियां बिल्कुल और पूरी तरीके से दूर हो सकती हैं। तो कुछ बातों को पीछे छोड़कर आगे बढ़ाने का प्रयास भी आपका जारी रहेगा। कुछ ऐसी बातें जो भूतकाल में आपके साथ हुई थी, जो आपके दिल पर लगी थी, तो जिन लोगों को आप करीबी समझते थे उनके बारे में कुछ नई बातों का पता चलने की वजह से उनके साथ रिलेशनशिप और बर्ताव किस तरह से रखना है, इस बात का भी पता लगेगा और खुद की सेहत पर ध्यान देने की अत्यंत आवश्यकता होगी। मित्रों, आपको क्योंकि यह शरीर आपका है और सेहत के प्रति आपको बिल्कुल भी लापरवाही नहीं बरतनी है। काम की जगह फिलहाल खुद होकर कोई भी बदलाव लाने की कोशिश न करें। समय जो है अपने आप सब कुछ करेगा और अपने द्वारा दी गई गलतियों को सुधारने की कोशिश करनी होगी।
मित्रों, क्योंकि जो गलतियाँ आपने की है उन्हें केवल आप ही सुधार सकते हैं और शारीरिक और मानसिक थकान आपको महसूस हो सकती है। वही मित्रों, देखा जाए तो आपके प्रयत्नों को यश मिलेगा, फिर भी खुद के प्रति रखा नकारात्मक नजरिया आपकी प्रगति में बाधा डाल सकता है। इसलिए केवल सकारात्मक दृष्टिकोण रखें और खुद से अधिक अपेक्षा बनाए रखना आपके मानसिक स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो रहा है। इसलिए अपनी क्षमता को ठीक से पहचानें और लोगों के बोली गई बातों का दबाव खुद के ऊपर न होने दें, वरना इस वजह से आप दबा हुआ महसूस करेंगे और नकारात्मकता आपके ऊपर हावी होगी। विद्यार्थी जो हैं, करियर से संबंधित निर्णय को आगे बढ़ाने के लिए अधिक से अधिक प्रयत्न करेंगे और नए रिलेशनशिप की शुरुआत हो रही है तो फिर भी रिलेशनशिप में भरोसा ना करें। मित्रों, आपको बता देते हैं कि किसी के भी बातों में आने से पहले सौ बार सोच विचार कर लें, क्योंकि ध्यान रखिएगा कि यदि आप किसी की बातों में आकर अपनों के साथ धोखा करेंगे तो इससे सबसे बड़ा दुख बाद में आपको ही मिलेगा। इसलिए मित्रों, सुने सबकी, लेकिन कार्य मन की। कारोबार में अचानक से आपको देखने को मिलेगा कि आपको फायदा हो रहा है, लेकिन उस फायदे के चक्कर में किसी अपने का नुकसान न हो, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। ऑफिस में सहकर्मी आपकी मदद के लिए तैयार रहेंगे, आपको हर संभवतः प्रयास करेंगे और रोजमर्रा के काम बिना किसी रुकावट के पूरे हो जाएंगे। मित्रों, रोजमर्रा की जो दिनचर्या चल रही है वह बहुत बेहतरीन है। उसमें आपको किसी प्रकार का कोई दुख और उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिल रहा है। लेकिन आप मित्रों, इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि खुद को ऊर्जावान महसूस करेंगे, खुद को ऊर्जा से भरपूर महसूस करेंगे और आपको मित्रों बिल्कुल भी यह नहीं सोचना है कि जीवन में आगे क्या होगा, क्योंकि भविष्य में जो भी होगा अच्छा होगा, ऐसा ग्रह संकेत दे रहे हैं। अपने विचार जाहिर करने के लिए और दूसरों को अपने विचारों को सहमत कराने में आप बहुत हद तक सफल रहेंगे। मित्रों, बता देते हैं कि पार्टनर के साथ ईमानदारी आपके लिए फायदेमंद रहेगी, क्योंकि यदि आप उनको धोखा देंगे तो आपको भी धोखा मिलेगा और यदि ईमानदार रहेंगे तो मित्रों वह भी आपके प्रति ईमानदार ही रहेंगे। साथ ही बता देते हैं कि किसी काम के लिए की गई कोशिश पूरी तरह से सफल रहेगी। मित्रों, आप काम को मन लगाकर करेंगे और सफलता के द्वार तक पहुंचाएंगे। किसी काम के लिए मित्र आप लोगों के सामने हाथ फैला नहीं पाएंगे, क्योंकि आप में वह क्षमता है जो औरों में नहीं है। विद्यार्थियों को अपने सीनियर्स से मदद मिलेगी और गाय को रोटी खिलाएं तो इससे लाभ के अवसर भी प्राप्त होंगे। साथ ही मित्रों, इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि प्रेम संबंधों के लिए यह समय बहुत बेहतरीन रहेगा। बहुत सी बातें आप दोनों के मध्य साफ हो चुकी हैं। अब आप भविष्य को लेकर कुछ प्लानिंग इकट्ठे मिलकर कर सकते हैं। अब आपको छोटे छोटे कदमों प्रेम संबंधों को लेकर बढ़ाने होंगे।
साथ ही मित्रों, पैसों की स्थिति में अचानक से तो नहीं, लेकिन हाँ, यह कह सकते हैं कि धीरे धीरे सुधार आएगा। आर्थिक स्थिति बहुत बढ़िया बनेगी और उन पैसों को निवेश करने की योजनाएँ आप बना लेंगे। करियर में आगे बढ़ने के नए नए अवसर भी आपके सामने आएँगे। मित्रों और संतान पक्ष की ओर से आपको सुख प्राप्त होगा। कोई ऐसा समाचार र आपको संतान पक्ष की ओर से सुनने को मिलेगा, जिसे सुनकर आपके पैर ज़मीन पर नहीं टिकेंगे। साथ ही मित्रों, आप सभी को बता देते हैं कि आपकी आर्थिक स्थिति लगातार मज़बूत होने वाली है। मित्रों, इस समय आपके लिए आनंददायक रहेगा और इस समय की शुरुआत भी बहुत जल्द होगी। किसी खास काम के परिणाम आपके पक्ष में रहेंगे और आप अपने संपर्क को आगे बढ़ाएँगे और कुछ लाभकारी संपर्क भी स्थापित करेंगे। आपके पराक्रम से शत्रुओं का हौसला पस्त हो जाएगा और आपकी लव लाइफ के लिए यह समय मिला-जुला रहने वाला है। शुरुआत में प्रेमी के साथ झगड़ा हो सकता है, लेकिन शाम होते होते आपसी सूझबूझ से आपके झगड़ों का निपटारा होने के भी आसार हैं। मित्रों, यह वक्त थोड़ा सा कीमती है। आपको सोच समझकर इस वक्त को खर्च करना है। थोड़ा सा संभल कर चलने का है, क्योंकि आपके खर्चों में बढ़ोतरी होगी और मानसिक चिंताएँ भी बढ़ेगी और कुछ विरोधी भी सक्रिय हो सकते हैं, जो आपकी ज़िंदगी को तहस नहस कर सकते हैं। मित्रों, जो आप नुकसान पहुँचाने की कोशिश करेंगे तो आपको भी वही मिलकर लौटेगा। इसलिए लोगों को अच्छा वक्त, अच्छा समय दे तो जीवन में आपके भी सब कुछ अच्छा रहेगा। दाम्पत्य जीवन के लिहाज से समय अच्छा है, लेकिन जीवन साथी आपसे अच्छा खासा खर्च कराएगा, जिसका बोझ आपकी जेब पर पड़ेगा और प्रेम जीवन के लिहाज से दिनमान अच्छा रहेगा। सितारों की स्थिति से आप खुद को प्रेमी से जुदा समझ सकते हैं, जबकि वास्तविकता में यह केवल आपका भ्रम होगा। आपका प्रेमी आपको सरप्राइज़ दे सकता है, जिससे आपका मन थोड़ा शांत रहेगा और आप प्रेम संबंधों को लेकर सुरक्षित महसूस करेंगे। मित्र, आपके सभी काम समय से पूरे होंगे और दोस्तों के साथ मूवी देखने का प्लान बनेगा। जी हाँ, लेकिन वक्त की इतनी भी बर्बादी न करें कि आपके कार्य की मित्रों कुछ प्रभाव पड़े निजता का। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि वक्त की बर्बादी हद से ज़्यादा नहीं करनी है। साथ ही मित्रों, दोस्तों के साथ आप एक जगह पर जाएँगे जहाँ पर जाने से आपका मन प्रसन्न होगा और जो जातक गवर्नमेंट जॉब यानी सरकारी नौकरी करते हैं, उनका प्रमोशन होने के योग बन रहे हैं। ध्यान रखिएगा कि अपनों से डील की इज़्ज़त आपको करना है, अपनों से दिल की बात मानना ही। जी हाँ, आप खुशनुमा व्यवहार घर में खुशी का माहौल बना देगा और कुछ उलझे हुए मामले सुलझ जाएँगे।
शैक्षणिक कार्यों में आपका मन लगेगा। आप घरेलू काम को निपटाने में सफल रहेंगे और मंदिर में घी की डिब्बी दान करें। इससे आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। आपके प्रेम संबंधों में आ रही खटास दूर होगी, जिससे आपके रिश्ते की एक नई शुरुआत होगी और शादीशुदा जातकों की लाइफ भी अच्छी रहेगी। मित्रों, परिवार से जुड़ी कोई अच्छी खबर आपको मिल सकती है। राजकीय कर्मचारियों को नौकरी में कुछ परिवर्तन स्थितियां सुखद लगेगी। मित्रों, परिवार से जुड़ी कोई खबर मिलेगी जिससे परिवार के तो पैर जमीन पर नहीं टिकेंगे। साथ ही जिंदगी में वो चांद लगेंगे, खुशियों के जिन चांद को आपने आज तक देखा भी नहीं होगा। आपको आय के नए स्रोत प्राप्त होंगे और संतान से कोई सकारात्मक समाचार मिलेगा। प्रेम संबंधों के लिहाज से यह समय पूरी तरह से आप ही के पक्ष में रहेगा। आपको कोई प्रपोज कर सकता है, लेकिन एक क्षेत्र में ध्यान रखना है। कोई गुप्त शत्रु आपके मित्र के रूप में समीप रहेगा और गुप्त शत्रुओं से सावधान रहने की सलाह आपको दी जाती है। लोगों की परख करना आपको बहुत जरूरी है। प्रेम संबंधों को लेकर दिन बेहद शुभ है। मित्रों, जो लोग अपने प्यार को प्रपोज करना चाहते हैं वे लोग अपने प्यार को प्रपोज कर सकते हैं। जिनके मनमुटाव चल रहे थे वह मनमुटाव सुलझा सकते हैं। थोड़ा सा प्रयास करने मनमुटाव सुलझ सकते हैं। यह जो समय है यह आपके लिए सुखमय रहने वाला है। आपको दाम्पत्य जीवन का भरपूर सहयोग मिलेगा, क्योंकि आप दोनों के बीच बातचीत बहुत अच्छी रहेगी और आप अपनी सभी समस्याओं को मिलकर आसानी से हल कर पाएंगे। और जब सारी समस्याएं हल हो जाएंगी तो आपके जीवन से कई हद तक दुख तकलीफें कम होंगी। लेकिन छोटे व्यापारियों को धन का लेन देन करने से पहले सावधानी बरतनी होगी, नहीं तो वह किसी गलत लेन देन में फंस सकते हैं। इससे आपका आर्थिक नुकसान भी हो सकता है। अब मित्रों, नौकरी से जुड़े जातकों को अपने उच्च अधिकारियों की कृपा से पदोन्नति तथा वेतन वृद्धि जैसी कोई शुभ सूचना सुनने को मिल सकती है। आप अपने किसी प्रियजन से अपनी संतान के विवाह में आ रही समस्याओं को भी साझा करेंगे, जिससे संतान की समस्याएं काफी हद तक कम होगी और संतान भी आपसे यदि कुछ कहना चाह रहे हैं तो आप उनकी अवश्य सुनें। मित्रों, और आपको इस समय ध्यान रखना है कि आर्थिक दृष्टिकोण से यह समय तो मजबूत ही रहने वाला है, लेकिन फिर भी खर्चों पर आपको नियंत्रण लगाना है, क्योंकि आपको व्यापार में छुटपुट लाभ के अवसर भी मिलते रहेंगे, जिन्हें पहचान कर उन पर अमल करेंगे और आपको धन लाभ होगा, जिसके कारण आपकी आर्थिक स्थिति तो मजबूत होगी ही और आप अपनी व अपने परिवार के सदस्यों की महत्वाकांक्षाओं की पूर्ति करने में भी सफल रहेंगे। लेकिन आपको अपने किसी पूर्व में की गई गलती के कारण परिवार के किसी सदस्य से माफी मांगनी पड़ सकती है। और मित्रों, आप अपने जीवन साथी को ससुराल पक्ष के लोगों से मेल मिलाप कराने लेकर जा सकते हैं, जहां आपको अपने मन की बात किसी से भी साझा करने से बचना होगा। और मित्र, आपको क्या करना है यह ध्यान से सुनिएगा।
व्यावसायिक दृष्टिकोण से किए गए प्रयास आपके फलीभूत होंगे। आपके निजी सुखों में कुछ व्यवधान आ सकते हैं, जिनके कारण आप परेशान रहेंगे और आपको कोई निराशाजनक समाचार सुनकर अकस्मात यात्रा पर भी जाना पड़ सकता है। तो परिवार का माहौल शांतिपूर्ण रहेगा, क्योंकि परिवार के सदस्यों का तालमेल आपस बहुत अच्छा होगा। आज का दिन आपके लिए सुख समृद्धि बढ़ाने वाला रहेगा, क्योंकि आपके मन की इच्छा पूरी होने से आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। आर्थिक मोर्चे में भी आप बेहतर रहेंगे। आइए अब कुछ खास एवं चमत्कारी उपाय अब आपको हम बताने वाले हैं। इन उपायों को बड़े ही ध्यान से सुनना। बहुत कोशिशों के बाद भी अगर आर्थिक तंगी से पीछा नहीं छुड़वा पा रहे तो रविवार के दिन दो झाड़ू लेकर आएं। एक झाड़ू को घर पर रखें और दूसरी झाड़ू को मंदिर में दान कर दें। ऐसा करने से आर्थिक दशा भी दूर होगी और धन लाभ के भी योग बनेंगे। इस बात का ध्यान रखें, जो झाड़ू अपने दान करनी है उसे सोमवार के दिन करें, लेकिन रविवार को ही घर के खरीद कर रख लें। अभी आप अपने प्रेम जीवन को लेकर भावुक हैं और इस स्थिति में आप कोई खास निर्णय ले सकते हैं। कोई सरप्राइज मिलेगा या आप भी पार्टनर के लिए कुछ स्पेशल कर सकते हैं। अगर आप एक लॉन्ग डिस्टेंस रिश्ते में हैं तो आज इंटरनेट और सोशल मीडिया का प्रयोग करके अपने आप को खुशी प्रदान करें। इन खुशियों को अच्छे से समेट लें, किंतु आवेश में आकर कोई भी निर्णय लेने से बचें। व्यक्ति को अपने जीवन में अनावश्यक खर्चों से बचना चाहिए। महाराज ने बताया कि मैं अपने जीवन काल में खुद के लिए कोई अलग से खर्च नहीं किया। कफ की शिकायत होने पर लौंग खा लेता हूं। शौक पर नियंत्रण रखें। कई लड्ढाकों को देखते हैं कि सिगरेट पीते हैं, गुटखा खाते हैं, अन्य प्रकार का नशा करते हैं। उन्हें अपनी जवानी को कामयाबी में लगाना चाहिए। ईश्वर हो या मानव, जो विधि के विधान में लिखा है उसे वैसा ही फल मिलेगा। इसका साक्षात परिणाम हम भगवान राम के वनवास को लेकर देख सकते हैं। राम के राज्याभिषेक की तैयारियां हो रही थीं कि अचानक ऐसा घटनाक्रम घटा कि राम को चौदह वर्ष के लिए वनवास जाना पड़ा। आज का दिन आपके लिए किसी शुभ और मांगलिक कार्यक्रम में सम्मिलित होने के लिए रहेगा। पैतृक मामलों में गति आएगी और आपके किसी बड़े लक्ष्य के पूरा होने से आप प्रसन्न रहेंगे। आपकी बहुमुखी प्रतिभा बढ़ेगी। राजनीति में हाथ आजमा रहे लोगों को किसी बड़े नेता से मिलने का मौका मिल सकता है। आपको वरिष्ठ अधिकारियों की बातों को ध्यान से सुनना होगा। यदि आप किसी बचत की योजना में धन लगाने के लिए सोच विचार कर रहे थे तो उसमें आप बहुत ही सूझबूझ से आगे बढ़ें। आपके कुछ विरोधी आपको परेशान कर सकते हैं। आज का दिन सामाजिक क्षेत्रों में कार्यरत लोगों के लिए अच्छा रहने वाला है। व्यवसाय में आपने जितनी उम्मीद की थी, आपको उससे अधिक धन मिल सकता है। किसी पुरानी गलती से आपको सबक लेना होगा। सरकारी नौकरी में कार्यरत लोगों को प्रमोशन मिलने से एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना पड़ सकता है। यदि आपने किसी से धन उधार लिया था तो उसे भी आपको उतरना होगा।
अविवाहित जातकों के जीवन में किसी खास की दस्तक हो सकती है। आप कोई जोखिम उठाने से बचें, आपके नेतृत्व क्षमता बढ़ेगी। आपको घूमने फिरने के दौरान कोई महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होगी। आर्थिक दृष्टिकोण से दिन अच्छा रहने वाला है। आज का दिन आपके लिए मिश्रित रूप से फलदायक रहने वाला है। ससुराल पक्ष से आपको धन लाभ मिलता दिख रहा है। दोस्तों, आपको हम बता दें कि भगवान शिव की कृपा पाने के लिए स्नान आदि करने के बाद सफेद, हाँ, पीले, लाल या आसमानी रंग के वस्त्र धारण करके ही पूजा करें, क्योंकि रंगों का भी पूजा में विशेष महत्व है तथा भगवान शिव को अक्षत यानी चावल जो खंडित या टूटा हुआ नहीं हो, वह चराए सोमवार को दही सफेद वस्त्र, दूध और शक्कर का दान करना शुभ माना गया है। इनके दान से भोलेनाथ प्रसन्न होते हैं। और हां, धन के अभाव को दूर करने के लिए सोमवार को शिव रक्षा स्त्रोत का पाठ करना चाहिए। कुंडली के अनुसार चंद्रग्रह के प्रभाव वाले जातकों को सफेद वस्त्र पहनने चाहिए। यही नहीं, मस्तक पर चंदन का तिलक लगाकर ही घर से जाना चाहिए। सोमवार को अक्षत, चंदन, धतूरा, दूध, गंगा जल और बेलपत्र से भगवान शिव की पूजा करनी चाहिए। इससे भगवान शिव का आशीर्वाद जातक को प्राप्त होता है। दोस्तों, हम अच्छी तरह से जानते हैं क्या पैसों के लिए बहुत परेशान रहते हो। आप पुराने साल में भी इतना ही परेशान रहते थे और नया साल में भी कुछ खास बदलाव नहीं देखने को मिल रहा है। लेकिन दोस्तों, आप चिंता ना करें, हम आपको गारंटी देते हैं कि नया साल में आपको जरूर खुशखबरी मिलेगी। पैसों से जुड़ी सारी आर्थिक परेशानियां खत्म हो जाएंगे और जितने भी सपने अपने देखे हैं, सारे सपने आपके साकार हो जाएंगे। बस आपको क्या करना है, जो उपाय हम आपको आज बताए हैं उनको अपने लाइफ में प्रयोग करना है और फिर चमत्कार देखना है। जी हां दोस्तों, और आपको जानकारी के लिए बता दें कि आगे आज किस वीडियो और भी ज्यादा महत्वपूर्ण है, इसलिए इसे आप मिस करने की गलती मत कीजिएगा और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा निवेदन करते हैं कि अगर आप अपने ऊपर महादेव जी का शुरुआत चाहते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक सबसे पहले करें और उसके बाद नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से, सच्चे भक्ति भाव से, अगर आप भोलेनाथ के सच्चे भक्त हैं तो जय भोलेनाथ, हर हर महादेव जरूर लिखें, आपके सारे कार्य बन जाए। और वही दोस्तों, अगर आप इस संगीत आखिर कल आपको कौन सी बड़ी बड़ी खुशखबरी मिलेगी और कहां से आपको पांच लाख रुपए की प्राप्ति होगी, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आप अंत तक जरूर बनाइए। तो चलिए जान लेते हैं कि आखिर आज आपका राशिफल कैसा रहने वाला है। तो सिंह राशि वालों, आप आज आत्मविश्वास से भरे हैं और यह बात आपकी भाव भंगिमा और नजरिए से साफ झलक रही है। आज हर कहीं आप लोगों के आकर्षण का केंद्र बने रहेंगे और अपनी छाप छोड़ देंगे।
महत्वपूर्ण बिजनेस बैठकों में आपके मुताबिक निर्णय होंगे। अगर स्थितियां आपके पक्ष में नहीं भी दिख रही, तब भी आप उन्हें अपने पक्ष में कर लेंगे और अपनी बात मनवाने में कामयाब रहेंगे तथा यह समय कुछ एक साहसी कदम उठाने के लिए बिल्कुल ठीक है। यह कदम पीछे खींचने का समय नहीं है। कोई निर्णय आत्मक कदम उठाएं, अवसरों का लाभ उठाने से न छूके जीवन में इस समय विश्वास से उठाया गया एक एकदम आपकी जिंदगी को हमेशा के लिए बदल सकता है। आपको अभी बेशक यह महसूस ना हो। यह समय पुराने संबंधों का मूल्यांकन करने और नीरस हो चुके संबंधों को तोड़ फेंकने के लिए भी बिल्कुल सही है। साथ ही मैं दोस्तों, भाग्य लक्ष्मी और पोषण से संबंधित ग्रह आज आपकी राशि में चमक रहे हैं। अपने प्यार को एक आरामदायक अनुभव से रूबरू कराएं। अपने प्यार को महसूस कराएं कि वह आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ग्रहों की स्थिति आपके प्यार के जीवन की रक्षा करेगा। यह समय प्रेम में डूबने का समय है। आज आपको अपने साथी के साथ कुछ निजी और अंतरंग समय मिल सकता है तथा आज के दिन आपका दृढ़ संकल्प और आपकी कठोर मेहनत रंग लाएगी। यह मेहनत आपके उच्च अधिकारियों को दिखेगी, जो कि आपके आगे बढ़ने के लिए एक माध्यम बनेगी। इस चीज में आपका भाग्य का कम, जबकि आपकी मेहनत और लग्न का ज्यादा हाथ होगा। यह समय आपके करियर की उड़ान का समय है और आपको यह सुनिश्चित करना है कि आप इस समय का पूरा सदुपयोग करें। और हां, इन बातों का भी ध्यान रखें कि कोई करीबी दोस्त आपको अपना राज बताने वाला है। आपको उसकी बातें बहुत ध्यान से सुनकर ही सलाह और सहानुभूति देनी है। अपने सभी कार्य रचनात्मक तरीके से करें। आप फिलहाल ताकतवर तरीके से कार्य कर रहे हैं और इसका प्रभाव आपके आसपास के सब लोगों पर पड़ेगा। इसीलिए आपको सोच समझकर ही कुछ बोलना और कहना पड़ेगा तथा आप पिछले कई दिन से स्वास्थ्य संबंधी छोटी छोटी परेशानियों से परेशान हो रहे हैं। आज यह समस्याएं आपके सामने और भी गंभीर रूप में प्रस्तुत होंगी। अभी इस स्थिति का समाधान कर लें, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि यह किसी बद समस्या का शुरुआती लक्षण हो। तथा दोस्तों, दिनचर्या व्यस्त रहने के बावजूद घर परिवार की सुख सुविधाएं और देखरेख संबंधी कार्यों के लिए आप समय निकाल लेंगे। व्यक्तिगत कार्य संबंधी भी कुछ रूपरेखा बनेगी। इस समय अपनी कार्यक्षमता पर पूर्ण विश्वास रखकर अपनी योजनाओं को कार्य रूप दें, अवश्य ही सफलता मिलेगी। तथा दोस्तों, अपने मान सम्मान और व्यक्तित्व का जरूर ध्यान रखें। कहीं भी वार्तालाप अथवा विचार विमर्श करते समय अनुकूल शब्दों का ही प्रयोग करें। बच्चों के साथ दोस्ताना व्यवहार रखने से उनका मनोबल बढ़ेगा। विद्यार्थियों का दोस्तों के साथ अधिक समय व्यतीत होने कारण पढ़ाई में व्यवधान हो सकता है तथा लोगों के विचार और आपके विचारों में जो फर्क है उसे समझने की कोशिश करनी होगी, तभी गलतफहमियां दूर होंगी। अहंकार से बचना होगा। कठिन समय में खुद को प्रेरित बनाए रखें। पैसों से जुड़ी समस्या दूर करने के लिए अपने पुराने अनुभव का इस्तेमाल करें। और हां, आज भाग्य आपके साथ है।
परिवार में प्रसन्नता के हालात बने रहेंगे। आप किसी ऐसे काम को पूरा कर सकते हैं जिससे आपके परिवार का नाम रोशन होगा। रुका हुआ धन वापस मिलेगा, निवेश होगा तथा आज आप अपनी योग्यता के बल पर कोई उपलब्धि हासिल कर लेंगे। विरोधी भी आपके समक्ष परास्त होंगे।